Welcome dear students to NDA maths classes by DB sir. तो बच्चों आज के इस क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं question number 11 to question number 14 of exercise 6.5 and इससे पहले up to question number 10 we have discussed all the questions and hope everything is clear. Now let us start with question number 11. Okay, तो ध्यान देंगे स्टार्टिंग से क्वेश्चन नंबर 11 12 तो वैसे सिंपल ही है आपकी, तो देख लेते हैं फिर भी। क्वेश्चन नंबर 11 को देखिए आप। An aeroplane leaves an airport and flies due north at a speed of 1000 km per hour. At the same time, another aeroplane leaves the same airport and flies due west at a speed of 1200 km per hour. How far apart will be the two planes after one and a half hours? तो पहले तो डायरेक्शन का बना लेते हम लोग, डायरेक्शंस वगैरह जो भी होते हैं नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो डायरेक्शंस हमने बना लिए हैं। ठीक है, डायरेक्शंस हमने बना लिए ईस्ट वेस्ट एंड ऊपर आपका हो गया नॉर्थ एंड आफ्टर दैट नीचे की ओर हो गया आपका साउथ। ओके, और यहाँ ओ पॉइंट यहाँ हम मान लेते हैं ओ पॉइंट ओरिजिन, जहाँ से एरोप्लेन मीन्स इसको एयरपोर्ट मान लेते हैं जहाँ से दोनों एयरप्लेन उड़ेंगे। ओके, ओ पॉइंट से एरोप्लेन्स उड़ना स्टार्ट करेंगे एट द सेम टाइम। तो एरोप्लेन जो पहला एरोप्लेन है वो नॉर्थ की तरफ को फ्लाई करता है, स्पीड है उसकी 1000 किलोमीटर पर आवर, मीन्स ये नॉर्थ डायरेक्शन की ओर फ्लाई करता है at a speed of 1000 kilometre per hour. ठीक है, और दूसरा एरोप्लेन उसी टाइम पे leaves the same airport, means airport को लीव करता है और कौन से डायरेक्शन में फ्लाई करता है, वेस्ट डायरेक्शन में at a speed of 1200 kilometre per hour. Okay, और हमसे पूछा गया है how far will be the two planes after one and half hours, means one and half hours के बाद इनके बीच का डिस्टेंस क्या होगा दोनों एरोप्लेन्स के बीच का। ठीक है, अब देखिए जैसे यहाँ पे स्पीड दे रखी है कि पहला जो एरोप्लेन है नॉर्थ डायरेक्शन में जो उड़ा है उसकी मीन्स वन आवर में, वन आवर में वो थाउजेंड किलोमीटर ट्रैवल कर सकता है, बिकॉज स्पीड है one thousand kilometre per hour. जाहिर सी बात है अगर 1000 किलोमीटर पर आवर है तो वन, वन आवर में कितना डिस्टेंस कवर करेगा, 1000 किलोमीटर। अब तो हाफ आवर में कितना करेगा, कॉमन सेंस है, इसका आधा डिस्टेंस कवर करेगा। अगर वन आवर में 1000 कर रहा है तो आधे घंटे में कितना करेगा, हाफ आवर में इसका आधा, दैट मीन्स 500 किलोमीटर, 1000 का आधा 500 हो गया। एंड टोटल मिला के वन एंड हाफ आवर में ये टोटल डिस्टेंस ट्रैवल करेगा कितना, 1000 प्लस 500, दैट इज़ 1500 किलोमीटर। ठीक है, तो वन एंड हाफ आवर्स के बाद में मान लेते हैं एरोप्लेन यहाँ कहीं पहुँच गया और ये डिस्टेंस हो गया इसका वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड किलोमीटर। ठीक है, इस पॉइंट को हम पी मान लेते हैं। तो ओ पी जो डिस्टेंस है वो फिगर में आप देखिए, ओ पी जो डिस्टेंस है वो हो गया fifteen hundred kilometre. At the same time जो दूसरा एरोप्लेन है उसकी स्पीड है वन आवर में कितना ट्रेवल कर सकता है, twelve hundred kilometre. Twelve hundred kilometre per hours की स्पीड है। तो हाफ आवर में कितना करेगा, ट्वेल्व हंड्रेड का आधा, that is six hundred kilometre. और वन एंड हाफ आवर में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, वन एंड हाफ आवर में one hour plus half hour दोनों का जोड़ दो, twelve hundred plus six hundred, eighteen hundred kilometre. ठीक है, तो वेस्ट डायरेक्शन में ये एयरपोर्ट ओ से यहाँ पे कोई पॉइंट क्यू मान लेते हैं, यहाँ तक का जो डिस्टेंस हो गया it is eight eighteen hundred kilometre. Okay, तो हमने पी और क्यू के बीच का डिस्टेंस यहाँ पे फाइंड करने हैं। जहाँ पे एरोप्लेन्स पहुँचे हैं means one and half hours के बाद, वन एंड हाफ आवर्स के बाद में जो पहला एरोप्लेन नॉर्थ डायरेक्शन में उड़ा था वो पी पॉइंट पर पहुँचा, और जो दूसरा एरोप्लेन है वेस्ट डायरेक्शन में जो उड़ा वो क्यू पॉइंट पे पहुँचा वन एंड हाफ आवर्स के बाद में। तो पी और क्यू के बीच का डिस्टेंस हमने निकालना है, तो इसमें आप पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर दो। ठीक है, तो यहाँ पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करने के बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो इतना सफिशिएंट समझाने के लिए, बाकी आप कॉमन सेंस है, बाकी इतना तो आपको आना ही चाहिए। ऑलमोस्ट मैंने सारा क्वेश्चन ही डिस्कस कर लिया है, इसके अलावा तो कुछ है नहीं। आपने केवल पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे अप्लाई करना है, उसके बाद पी क्यू की लेंथ निकालनी है और distance between the aeroplanes after one and half hours निकल जाएगा। Okay, hope this is clear. Now come to question number twelve. Question number twelve देखिए, two poles of height six metre and eleven metre. तो एक पोल की हाइट है सिक्स मीटर, ये सिक्स मीटर वाला पोल हो गया सपोज कीजिए, और दूसरी हो गई आपकी इलेवन मीटर वाला पोल ये हो गया। Okay, stand on a plane ground if the distance between the feet of the poles is twelve metre. अगर distance between the feet means उनके फीट के बीच का जो डिस्टेंस है वो है ट्वेल्व मीटर, तो ट्वेल्व मीटर इन दोनों के बीच का डिस्टेंस हो गया फीट के। ठीक है, and find the distance between their tops. तो टॉप्स के बीच का डिस्टेंस हमने निकाला। सपोज कीजिए पहला पोल को मैं ए बी मान लूँ, दूसरे पोल को सी डी मान लूँ, तो मुझे क्या निकालना है यहाँ पे, distance between their tops that is A और सी के बीच का मुझे डिस्टेंस निकालना है, ए सी मुझे फाइंड करना है। ओके, तो ए सी फाइंड करने के लिए मैं क्या करूँगा, ए से एक पैरेलल लाइन बी डी के यहाँ ड्रॉ करूँगा, जो कि बी डी के पैरेलल बनेगी ए से। ठीक है, तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ A M, A M is parallel to B D, ये कंस्ट्रक्शन करेंगे हम यहाँ पे। ओके, इसका ध्यान रखेंगे आप लोग, यहाँ पर आपको कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा छोटा सा, A M parallel to B D. तो यहाँ पर आपका पैरेललोग्राम बन गया, फिर A M D B parallelogram बन गया, तो अपोजिट साइड्स इक्वल हो जाएंगे, तो B D will be equal to A M. तो बी डी की जो लेंथ है वो हो जाएगी ट्वेल्व के बराबर में, एंड ए बी की जो लेंथ है वो एम डी के बराबर हो जाएगी सिक्स मीटर। अब देखिए सी डी की टोटल लेंथ थी आपकी ऊपर से लेकर नीचे तक, जो दूसरा वाला पोल है इलेवन मीटर वाला सी डी जिसको हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, इसकी टोटल लेंथ है इलेवन मीटर ऊपर से नीचे तक, बट एम से लेके डी तक ये सिक्स मीटर है, तो सी से लेके एम तक कितना हो जाएगा, इलेवन में से ये सिक्स माइनस कीजिए तो ऊपर फाइव मीटर आ जाएगा, तो सी एम की लेंथ हो गई फाइव मीटर। उसके बाद आपने कुछ नहीं करना है, यहाँ पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर देना है, सी एम का स्क्वायर प्लस ए एम के स्क्वायर, सी एम का स्क्वायर प्लस ए एम का square is equal to A C का स्क्वायर, तो ए सी की लेंथ यहाँ से आपकी निकल जाएगी। Okay, hope this is clear. Simple सा क्वेश्चन है, तो इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। एक नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, question number eleven, question number twelve, तो ये आपको ईजिली आ जाने चाहिए। हालांकि मैंने डिटेल में तो बता ही दिया आपको करना क्या है, कंस्ट्रक्शन आपने करना ही है, आफ्टर that clear है। रेक्टेंगल यहाँ पे बन गया या पैरेललोग्राम बोलो रेक्टेंगल बोलो बात, क्योंकि यहाँ पे रेक्टेंगल ही बनना है, यहाँ पे नीचे में एंगल्स भी 90 डिग्री के, तो that means ये रेक्टेंगल बन गया। रेक्टेंगल के अपोजिट साइड इक्वल होते हैं, तो A M is equal to B D हो गया and A B is equal to M D हो गया। ओके, एम डी की लेंथ सिक्स हो गई, तो सी डी की लेंथ इलेवन है, तो सी एम की लेंथ कितनी हो जाएगी, C D minus M D that is equal to five. और उसके बाद apply Pythagoras theorem, you will get the result, you will find A C. Hope this is clear. Now come to question number thirteen. Thirteen देखिए आप, D and E are points on the side C and C B respectively of triangle A B C right angle at C. तो पहले तो फिगर बनाएंगे हम लोग, ये आपका राइट एंगल ट्राइंगल हमने बना दिया है, राइट एंगल एट सी है तो सी पे राइट एंगल होना चाहिए आपका, एंड ए और बी को आप कहीं पे लिखो ऊपर नीचे, ठीक है, ए को ऊपर लिखो या ए को नीचे लिखो चलेगा, बट सी पर आपका राइट एंगल होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद D and E are the points on side C A and C B respectively. तो डी जो है सी ए के ऊपर में है, तो डी कहीं पे भी बना लो आप, ये बना दिया हमने डी पॉइंट, एंड ई जो है सी बी के ऊपर में है, तो ई पॉइंट कहीं भी बना लो यहाँ पे, आपकी मर्जी है। ई पॉइंट हमने ये बना लिया है, okay, on side C B. उसके बाद हमने क्या प्रूव करना है, ए का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर। तो ए ई क्या बना हुआ है यहाँ पे, तो ए और ई को ज्वाइन कीजिए पहले, तो ए ई बन गया आपका, ए ई का स्क्वायर चाहिए प्लस बी डी का स्क्वायर माने बी और डी को ज्वाइन करना पड़ेगा, बी डी का square plus sorry equal to में है ए बी का स्क्वायर, ये ऑलरेडी बना हुआ है A B, and D, D और ई को हमने ज्वाइन कर लिया है डी का स्क्वायर, फिर हमारा अपने आप आ जाएगा। तो यहाँ पे ले देखिए आपने क्या करना है, जो प्रूफ करना है ये सारा रिजल्ट आपका पाइथागोरस थ्योरम से आना है पूरा का पूरा। अब यहाँ पे बहुत सारे ट्राइंगल बने हैं, राइट एंगल ट्राइंगल, जहाँ पर आप पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं, बट इसका इजी तरीका है, सबसे बेस्ट है, हम स्टार्ट करेंगे लेफ्ट हैंड साइड से। अब ध्यान से समझिएगा कैसे मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। फिगर आपका क्लियर हो गया होगा। नाउ लेफ्ट हैंड साइड से मैंने स्टार्ट किया ए ई का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर is equal to मुझे चाहिए ए बी का स्क्वायर प्लस डी का स्क्वायर। तो अब देखिए ए ई का स्क्वायर, देखिए ए ई कहाँ पे है, ए ई को अगर आप देखेंगे फिगर पे तो ए ई से आप लोकेट कीजिए कि राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है क्या ए ई के माध्यम से। यस, तो ए ई से आपके सामने में एक राइट एंगल ट्रायंगल आपको दिख, दिख रहा होगा ए सी ई, केवल एक ही बन रहा है, इसके अलावा और कोई राइट एंगल ट्रायंगल बन ही रहा है ए ई के माध्यम से। ओके, तो इस ट्रायंगल में आप पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर दो और ए ई के स्क्वायर की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम से, A square can be written as A C square plus C square, ठीक है, ये हमने लिख दिए है। और उसके बाद B D, B D square है तो बी डी को देखिए कहाँ पे है, तो बी डी को आप देखेंगे यहाँ फिगर पे आपको दिख रहा होगा बी डी, ठीक है, मैंने डार्क भी कर दिया है। और बी डी से भी एक ही राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है बी डी सी, तो ट्रायंगल बी डी सी में भी आप पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर दो तो B D square equal to आ जाएगा क्या, सी डी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। ये हमने दो ट्रायंगल इनके अकॉर्डिंग ए ई को देखते हुए और बी डी को देखते हुए इनके अकॉर्डिंग राइट एंगल ट्रायंगल ढूंढे और उसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा दिया। ओके, अब उसके बाद देखिए जो रिजल्ट हमें लाना है क्या आ चुका है, नहीं आया है, because हमें चाहिए ए बी का स्क्वायर प्लस डी का स्क्वायर, लेकिन यहाँ ना ए बी आ रखा है ना डी ई आ रखा है। तो हम इसको फर्दर कंटिन्यू करेंगे। अब हम देखेंगे ए सी को देखेंगे कहाँ पे है, ए सी का स्क्वायर। देखिए आप ए सी को लोकेट कीजिए फिगर में, अगर ए सी को मैं लोकेट करता हूँ तो ये आपका ग्रीन कलर से मैंने ए सी को लोकेट कर दिया है। अब ए सी से कितने राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं, तो ए सी से आपका आंसर होगा दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं, ठीक है। मीन्स ए सी से एक तो बन गया आपका ए ई सी, ए ई सी, एक तो ये वाला राइट एंगल हो गया, एक हो गया A B C. But A E C वाले राइट एंगल ट्रायंगल का तो हमने यूज़ कर ही दिया है, अब दोबारा यूज़ करके तो फाय-, कोई फ़ायदा तो है नहीं है। तो हम ये पूरा जो ट्रायंगल है ट्रायंगल ए बी सी, ठीक है, इसमें राइट, इसमें पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर देंगे तो ए सी स्क्वायर की जगह पे क्या आ जाएगा, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस बेस का square, that means A B का स्क्वायर माइनस बी सी का स्क्वायर यहाँ पर आ जाएगा। ओके, अब देखिए सी देखिए कहाँ पे है, तो इसके बाद अगर आप देखेंगे तो सी को देखिए ढूंढिए कहाँ पे, सी आपका रेड कलर से कर लेते हैं इसको, सपोज सी आपका नीचे में आपका डार्क कर दिया मैं रेड से, देखिए आप ज़्यादा ही डार्क कर दिए। अब सी के माध्यम से कितने राइट एंगल बन रहे हैं, तो इसके माध्यम से भी दो राइट एंगल बन रहे हैं, एक तो आपका डी सी बन गया, डी सी बन गया, ठीक है, और एक बन गया ए ई सी, ए ई सी, ई सी के माध्यम से दो राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ भी बन रहे हैं। बट ए ई सी का यूज़ तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो उसका यूज़ दोबारा तो करेंगे नहीं। तो अब मैं किसका यूज़ करूँगा, इस वाले ट्रायंगल का यूज़ करूँगा, ट्रायंगल डी, डी सी ई का, और इसमें लगा दूंगा पाइथागोरस थ्योरम, और सी के स्क्वायर की जगह पे क्या आ जाएगा, सी के स्क्वायर की जगह पे आ जाएगा, क्योंकि सी आपका बेस है, बेस का स्क्वायर इक्वल टू हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो हाइपोटेन्यूज क्या है इसमें डी, और माइनस परपेंडिकुलर हो गया डी सी का डी सी डी सी का स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पे हमने ट्राइंगल डी सी ई में पाइथागोरस थ्योरम लगा करके सी के स्क्वायर की जगह पे D square minus D C square लिख दिया है और बाकी चीज़ें आप जैसे हैं वैसे ही उतार दो। प्लस सी डी का स्क्वायर ऐसे उतर गया और प्लस बी सी का स्क्वायर ऐसे उतर गया, क्योंकि ये सब कैंसिल होंगे अब। तो देखिए आप सी डी के स्क्वायर से सी डी का स्क्वायर कैंसिल हो गया और बी सी के स्क्वायर से बी सी का स्क्वायर कैंसिल हो गया। What you are left with A B का स्क्वायर और साथ में क्या बचा, प्लस डी का स्क्वायर। तो ये चीज़ आपने लानी थी, इक्वल टू आपका आर एच एस आ चुका है। होप दिस इज क्लियर। तो इस तरीके से आपने सॉल्व करना था क्वेश्चन नंबर थर्टीन को। समझ में आ चुका, काफ़ी डिटेल में हमने समझा दिया। Now come to question number fourteen. Fourteen देखिए अब, the perpendicular from A on side B C of a triangle A B C intersects B C at D such that D B is equal to three C D. See figure six point five five already बनाया, prove that two is A B का square equal to two A C का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो फिगर यहाँ ऑलरेडी बनाया, ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है हमें। ओके, और यहाँ पे गिवन क्या है देखिए, गिवन है आपका, गिवन में क्या है इंपॉर्टेंट, ए डी परपेंडिकुलर है बी सी के ऊपर में, A D is perpendicular to B C. और दूसरा हमें क्या गिवन है, D B is equal to three times C D. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डी बी जो है, डी बी जो है सी डी का तीन गुना है। ओके, ये क्लियर हो गया। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं वंस अगेन टू प्रूव में जो प्रूव करना है तो सिंपल सा उतार देना है यहाँ से टू टाइम्स ए बी का square plus sorry equal to two times A C का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ये प्रूव करना है। अब प्रूफ हम यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं। प्रूफ में क्या करेंगे देखिए आप ध्यान से, सबसे पहले तो इसको थोड़ा सा हम जो गिवन है D B is equal to three times C D, ये गिवन है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, तो इसका यूज़ करेंगे पहले हम। अब देखिए फिगर को देखिए, C D plus D B is equal to क्या है, बी सी है या नहीं है, देख चेक कीजिए। सी डी और डी बी को जोड़ के क्या बी सी के बराबर आ रहा नहीं आ रहा, यस। अब सी डी को तो सी डी लिखा, डी बी किसके बराबर में, डी बी है थ्री टाइम्स सी डी के बराबर, तो ये हमने लिखा three times C D, D B को हटा के, ठीक है, जो गिवन का यूज़ कर लिया हमने यहाँ पे, D B is equal to three C D लिख दिया, is equal to B C. तो C D plus three C D कितना हो गया, four C D is equal to B C. तो सी डी इक्वल टू आ गया बी सी अपॉन फोर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि हमने इसके माध्यम से क्या कर दिया, सी डी को बी सी के टर्म में लिख दिया। मीन सी डी को अगर मैं सी डी ना लिखना चाहूँ और बी सी के टर्म में लिखना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ सी डी की जगह पे B C upon four. Okay, क्योंकि हमें यहाँ पे सी डी तो कहीं पे चाहिए नहीं जो प्रूव करने हैं, और सी डी आएगा तो मुझे चेंज करना पड़ेगा बी सी में, तो मैं उस वक्त जो है इसका यूज़ करते हुए सी डी को बी सी के टर्म में चेंज कर दूंगा। और डी बी को भी अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं, या डी बी को पहले सी डी में चेंज कर दो फिर उसके बाद बी सी में चेंज कर दो, आपकी मर्जी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद हम सीधे प्रूफ में स्टार्ट करते हैं। क्या प्रूफ करना था, इसका लेफ्ट हैंड साइड क्या था, ए बी का स्क्वायर है आपका टू टाइम्स ए बी का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ लिख दे रहे हैं टू टाइम्स ए बी का स्क्वायर से मैंने शुरू कर दिया, चलो कोई बात नहीं। अब ए बी का स्क्वायर देखा आपने, फिगर को देखिए ए बी कहाँ पे है और ए बी को देखते हुए राइट एंगल ट्रायंगल ढूंढिए। ए बी के लिए एक ही राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे, that is triangle A D B, और यहाँ लगा दो पाइथागोरस थ्योरम। तो टू टाइम्स ए बी का स्क्वायर की जगह पे क्या आ जाएगा, ए डी का स्क्वायर प्लस डी बी का स्क्वायर, ये आ गया। ओके, अब देखिए जो चीज़ हमें राइट हैंड साइड में चाहिए कोई आया क्या यहाँ पे, कुछ भी नहीं है। टू ए सी, ए सी तो आया नहीं, ना ही बी सी आ रखा है, बट ए डी आ गया। तो ए डी नहीं चाहिए because मुझे ए डी को हटाना पड़ेगा यहाँ से। अब ए डी को हटाने के लिए मुझे फिर ट्रायंगल सर्च करना पड़ेगा। तो यहाँ फिगर में जाएंगे तो आप ए डी के माध्यम से कोई राइट एंगल ट्रायंगल बना है, ए डी के माध्यम से दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं, एक तो लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में, ठीक है। और एक का यूज़ हम ऑलरेडी कर चुके हैं ए डी बी का, तो हमारे पास बचा क्या केवल ए डी सी, ये वाला ट्रायंगल बच गया ट्रायंगल ए डी सी, और यहाँ पे हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ से ए डी के स्क्वायर को हटा करके इसकी जगह पे क्या आ जाएगा, ये तो परपेंडिकुलर है ए डी, तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर यानी कि ए सी का स्क्वायर माइनस सी डी का स्क्वायर हमने लिख दिया है। ओके, ब्रैकेट ब्रैकेट तो यहाँ पे लगाएंगे हम लोग, प्लस डी बी का स्क्वायर, और डी बी की जगह पे क्या लिखेंगे, डी बी था थ्री सी डी, तो थ्री सी डी का स्क्वायर हमने यहाँ पे लिख दिया है, इसको ये वाला ब्रैकेट लगाते हैं करली वाला, ठीक है। अब देखिए टू टाइम्स ए सी का स्क्वायर माइनस सी डी का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया, नाइन सी डी का स्क्वायर ये आ गया आपके पास। इसके बाद फर्दर आप सॉल्व करेंगे तो what you will get, A C का square plus eight C D का स्क्वायर ये आ गया। अब इसके बाद अब आपने क्या करना है, देखिए टू तो यहाँ पे ऑलरेडी है, ए सी ऑलरेडी आ चुका है, कोई मीन्स यहाँ पे टेंशन लेने वाली बात है नहीं हमारे पास, ठीक है। ए सी का स्क्वायर तो ऐसे ही रहने देते हैं। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सी डी को हटाऊंगा, सी डी की जगह पे लिख दूंगा बी सी अपॉन फोर, जो हमने इससे पहले जो यहाँ पे छोड़ रखा था, जब मैंने आपसे कहा था कि सी डी को मुझे हटाना पड़ेगा क्योंकि सी डी तो मुझे चाहिए नहीं, सी डी को बी सी के टर्म में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे इक्वेशन वन ही मान लेते हैं, इक्वेशन वन का यूज़ हम यहाँ पे कर लेंगे, ठीक है। इक्वेशन वन को देखिए जहाँ पे हमने लिखा है C D equal to B C upon four, तो यहाँ पे हम सी डी की जगह पे बी सी अपॉन फोर लिखेंगे, तो फिर स्क्वायर भी करने हैं क्योंकि सी डी का स्क्वायर है तो बी सी अपॉन फोर का स्क्वायर भी होगा, तो ये आपका क्या आ जाएगा, बी सी का स्क्वायर अपॉन फोर का स्क्वायर बन गया सिक्सटीन, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे आप लोग, एट से सिक्सटीन को काट दीजिए, कितना टाइम्स, टू टाइम्स कर दिया, बाकी इसमें थोड़ा सा एलसीएम वगैरह लीजिए, आपका सॉल्व हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है, राइट हैंड साइड आपका आ चुका ऑलमोस्ट। तो टू बाहर में था ब्रैकेट, फिर ए सी का स्क्वायर प्लस यहाँ बचा था बी सी का स्क्वायर अपॉन में बचा है टू, यहाँ पे ले लीजिए एलसीएम, तो एलसीएम लेंगे तो आ गया टू, और यहाँ बाहर में ब्रैकेट के बाहर टू है और टू ए सी स्क्वायर आ गया ये प्लस बी सी का स्क्वायर, और टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बचा क्या equal to two times A C का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ये आपका आर एच एस आ चुका है। बहुत सिंपल तरीका है, ठीक है।
तो ये चीज़ें आपकी क्लियर हो जानी चाहिए। तो पहले जो हमने यहाँ पे D B equal to three C D लिखा, तो इसका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। जब गिवन है तो इसका यूज़ कहीं ना कहीं होना है, और यहाँ इसका यूज़ कहाँ पे होना था, क्योंकि सी डी तो हमने प्रूव नहीं करना, कहीं पे सी डी वी डी तो लाना नहीं, ना ही डी बी लाना है, हमें बी सी ए सी और ए बी में ए बी की बात हो रही है। तो इन तीनों में से कोई भी चीज़, मतलब इन तीनों में से एक चीज़ तो आनी चाहिए सी डी को कन्वर्ट करने पर। तो हमने यहाँ पे फिगर को देखते हुए C D plus D B का यूज़ करते हुए इक्वल टू बी सी, आगे फर्दर जो गिवन कंडीशंस थी उसका यूज़ किया और सी डी को बी सी के टर्म में कन्वर्ट कर दिया और C D equal to B C upon four आगे इक्वेशन वन बन गया। अब इस इक्वेशन का यूज़ आगे चल के आपका हुआ। हालांकि और चीज़ें तो कुछ नहीं की हमने, पाइथागोरस थ्योरम ही लगा रखा है, लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट किए। Okay, hope this is clear. Now in the next class will discuss rest of the questions of this exercise. इसके साथ ही मीन्स अगले क्लास के साथ आपका एक्सरसाइज पूरा कंप्लीट हो जाएगा। आज की क्लास में इतना ही। Thank you for today's class.